हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। BA 2nd year में आधुनिक भारत के इतिहास वाली सीरीज के अंतर्गत दोस्तों एक और नए टॉपिक के साथ में हाजिर है आपके सामने। आज के टॉपिक में हम चर्चा करने जा रहे हैं ब्रिटिश काल में महिलाओं की स्थिति। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये हमारे थर्ड यूनिट का आज लास्ट टॉपिक होने जा रहा है। चैप्टर वाइज चैप्टर क्लासेस दोस्तों आपकी कंटिन्यू चल रही है, जिसके अंतर्गत आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यूनिट जो है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट आज के सेशन के बाद में कंप्लीट हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का इंपॉर्टेंट सेशन। जो भी नए छात्र हैं, पहली बार सेशन को देख रहे हैं, उनको मैं बताना चाहूंगा कि इस सेशन के माध्यम से आपको जो कंटेंट होता है ये हिंदी और इंग्लिश दोनों ही माध्यमों में प्रोवाइड किया जाता है। इस सब के अलावा यदि आप यूट्यूब पर कोई अन्य सब्जेक्ट ढूंढ रहे हैं लेकिन नहीं मिल पा रहे हैं, जो कि डिटेल में हो और नोट्स भी मिल जाए, दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे द्वारा इस, इसी प्लेटफॉर्म के प्लेलिस्ट में वो सारे सब्जेक्ट जो है पिन करवा दिए गए हैं। जो सब्जेक्ट चाहे आप उसे पूरे डिटेल में पूरे विस्तार से नोट्स के साथ में पढ़ सकते हो, बिना कोई चार्ज, बिना कोई शुल्क दिए, ठीक है ना। इसके अलावा यदि आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, जैसे कि UPSC, PSC, railway, SI, banking, police वगैरह, जो भी आ, किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, और यदि आपको एक परफेक्ट प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है जो बिना फीस लिए आपको बेहतर तरीके से एक स्ट्रेटजी के साथ पढ़ा सके, तो आपको एक बार प्रज्ञान हिंदी को जरूर विजिट करना चाहिए। प्रज्ञान हिंदी नाम का यूट्यूब प्लेटफॉर्म है, यूट्यूब पर जाइए, प्रज्ञान हिंदी टाइप कीजिए, वहां पर मेरे फोटो लगा हुआ डीपी के रूप में आ जाएगा। उसी चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिए। वहां पर क्लासेस अभी चल रही है, जहां हम ल्यूसेंट जीके के जो फैक्ट हैं 5000 प्रश्नों के साथ में उस सीरीज को लेकर के आए हैं। उसके कंप्लीट होने के तुरंत बाद ही हम वहां पर डिटेल क्लासेस भी प्रारंभ कर देंगे। वहां पर भी लेक्चर और नोट्स सब कुछ निशुल्क होंगे। चलिए, ये तो हो गया प्रमोशन। अब हम बात करते हैं अपने सेशन की, आज के सेशन की। ये आपका सिलेबस है जिसके अकॉर्डिंग हमारी क्लासेस चल रही है। अपने अपने सिलेबस से इसको मैच कर लीजिएगा, ठीक है ना। आज के सेशन के माध्यम से आपकी थर्ड यूनिट भी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। थर्ड यूनिट का आज लास्ट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं, ब्रिटिश काल में महिलाओं की स्थिति। क्लियर है? ये दो यूनिट आपकी और बचने वाली है आज के सेशन के बाद में, फोर यूनिट और यूनिट फाइव, ठीक है। मैंने आपको प्रारंभ में जब सेशन को स्टार्ट किया था, इस वाले सब्जेक्ट को स्टार्ट किया था, तभी बता दिया था मैंने आप लोगों को कि ये जो क्लासेस है काफी लंबी चलने वाली है, क्योंकि इसमें टॉपिक बहुत ज्यादा है। आधुनिक इतिहास, ठीक है, जिस तरह से मध्यकालीन इतिहास पर भी काफी सेशन अभी होने बाकी है, उस पर भी सेशन चल रहे हैं, तो इसी प्रकार से इसमें भी मैक्सिमम टॉपिक देखने को मिलेंगे आप लोगों को। चलिए, तो आज टेबल ऑफ कंटेंट पे चर्चा करें तो आज के सेशन में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, जरा इस पर भी चर्चा कर लें, ठीक है, जिसके माध्यम से हमें यह पता चल जाएगा कि आज पूरे टॉपिक में कौन-कौन से टॉपिक होने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टॉपिक नंबर एक के रूप में व्याख्या पर। ब्रिटिश काल में महिलाओं की स्थिति जो हमारा टॉपिक है, कॉन्सेप्ट है, उसकी एक्सप्लेनेशन क्या हो सकती है, उसकी व्याख्या क्या हो सकती है। उसके बाद हम बात करेंगे आधुनिक काल में स्त्रियों की स्थिति या आधुनिक काल में महिलाओं की स्थिति। उस समय भारत में विशेष रूप से दो प्रकार की महिला पाई जाती थी, हिंदू स्त्रियां, हिंदू महिलाएं और मुस्लिम महिलाएं। तो दोनों महिलाओं पर सेपरेटली हम एक एक करके चर्चा करने वाले हैं। इसके बाद में पॉइंट नंबर थर्ड के रूप में हम देखेंगे हिंदू स्त्रियों के पतन के कारण, कि आधुनिक काल में या आधुनिक युग में या ब्रिटिश काल में हिंदू स्त्रियों के पतन, हिंदू स्त्रियों का पतन क्यों हुआ था, उसके पीछे रीजन क्या थे, ठीक है। तो एक कंप्लीट टॉपिक आपका यहां से आज कवर होने वाला है। चलिए एक एक करके इनको डिस्कस करना प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी व्याख्या की। इंग्लिश में भी कंटेंट आएगा, मैं आपको दिखा दूं एक बार। इंग्लिश में भी ये इस प्रकार से आपको कंटेंट मिलने वाला है, ठीक है ना। इंग्लिश में भी कंटेंट है, सेम टू सेम स्लाइड रहेगी आपकी, साथ में अटैच नहीं किया है क्योंकि फिर लिंक हमारी टूट जाती है, ठीक है ना। तो एक पेज आपका हिंदी का रहेगा, उसके बाद में इंग्लिश का रहेगा। तो इंग्लिश मीडियम वाले जो बच्चे हैं वो इसके सेकेंड पेज से तैयारी कर सकते हैं। चलिए व्याख्या की अगर दोस्तों हम बात करें तो महिलाओं की स्थिति हमारा मेन कॉन्सेप्ट है। अब इस पर हम व्याख्या में अर्थात कि एक्सप्लेनेशन में क्या लिख सकते हैं, तो दोस्तों हमें इनको बता, हमें इसमें बताना होगा कि प्रारंभ से लेकर के मतलब भारत में जो सभ्यता स्टार्ट हुई है, वास्तविक सभ्यता, तो सभ्यता के प्रारंभ से लेकर के और आज तक महिलाओं की परिस्थिति में क्या-क्या परिवर्तन हुए हैं, कौन से काल में महिलाओं की क्या परिस्थिति थी, उन्हें क्या स्थान क्या अधिकार दिए जाते थे, दिए गए हैं, वो सारी चर्चाएं हमें व्याख्या के अंदर करनी होगी। कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक बात यहां पर समझानी होगी। जैसे कि इस स्लाइड में प्रयास किया गया है, जैसे कि जब भारत में पहली बार आर्य आए थे, आर्यों का भारत में आगमन हुआ था, तब से लेकर के पूर्व वैदिक काल तक की कहानी अगर हम बात करें, आर्य काल से लेकर के पूर्व वैदिक काल तक की कहानी की अगर हम बात करें, तो इस समय तक स्त्रियों की स्थिति बहुत ही जो है सुदृढ़ हुआ करती थी, बहुत ही अच्छी हुआ करती थी। क्यों? क्योंकि इस समय में स्त्री और पुरुषों को अलग-अलग नहीं बल्कि एक समान अधिकार प्राप्त थे। समानता की भावना उस समय व्याप्त हुआ करती थी समाज में। समाज में स्त्रियों को भोग विलास की वस्तु मात्र नहीं समझा जाता था, बल्कि स्त्रियों को भी पुरुषों के समान अधिकार दिए जाते थे। तो स्त्री और पुरुषों को एक समान समझा जाता था। स्त्रियों को सामाजिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में तथा धार्मिक क्षेत्र आदि क्षेत्रों में जो है समान रूप से भाग लेने का अधिकार प्राप्त था। स्त्रियों के ये जो अधिकार थे ये पूर्व वैदिक काल से लेकर के उत्तर वैदिक काल तक यथावत बने रहे, मतलब कि चलते रहे। लेकिन उसके बाद में आगे चलकर के देश काल परिस्थितियों ने, अर्थात कि उस समय की परिस्थितियों ने कुछ इस प्रकार करवट ली कि महिलाओं की स्थिति एक लंबे समय के लिए पूरी तरह से दयनीय हो गई या खराब होने लगी। जैसे कि उत्तर वैदिक काल के बाद में जब वैदिक काल आता है, अर्थात कि स्मृति काल आता है, तो स्मृति काल में धार्मिक आडंबर कुछ ज्यादा ही कठोर रूप में समाज के सामने आते हैं। जैसे ब्राह्मण ब्राह्मण धर्म में, अर्थात कि हिंदू धर्म में जो कट्टरता आती है उसके कारण, और कह सकते हैं कि इस कट्टरता के अलावा सॉरी पुरुषों के अधिकार प्राप्त करने की लालसा के कारण स्त्रियों के अधिकारों में कमी आने लगी और स्त्रियों को पुरुषों का आदेश मानने वाली एक दासी बना दिया गया। कब दोस्तों? ब्राह्मण काल में या ब्राह्मण धर्म के अंतर्गत या स्मृति काल में। इसको स्मृति काल समझ सकते हो आप। उत्तर वैदिक काल के बाद में कौन सा काल आएगा? वैदिक काल। तो वैदिक काल में धर्म की आडंबरों ने विशेष स्थान लिया था समाज में। उससे पहले धार्मिक आडंबर नहीं हुआ करते थे। वास्तविक जो धर्म हुआ करता था वही समाज के सामने हुआ करता था और वास्तविक रूप से समाज उनका पालन करती थी। लेकिन लेकिन वैदिक काल में अर्थात स्मृति काल में जो है ब्राह्मणों ने या कहें कि उन पुरुषों ने जिन्हें अधिकारों की लालसा थी, उन लालसा को प्राप्त करने के कारण, उन अधिकारों को प्राप्त करने के कारण ही उन्होंने महिलाओं के अधिकारों को पूरी तरह समाप्त कर दिया और महिलाओं को अपनी दासी मात्र बना करके छोड़ दिया। इसके अलावा जब समय बदलता है और मध्यकाल आता है तो मध्यकाल में भी उस समय लगता था कि संभवतः अब कुछ चेंजेस होगा स्त्रियों के परिस्थितियों में, लेकिन उस समय भी स्त्रियों के व्यक्तित्व में या स्त्रियों की स्थिति में कोई सुधार नहीं देखा गया। सामाजिक और धार्मिक सुधारकों की मांग अंग्रेजों ने मांग पर अंग्रेजों ने स्त्रियों की स्थिति में सुधार करने के प्रयत्न अवश्य किए। अब यहां पर एक कॉन्सेप्ट निकल कर आता है कि आर्य काल से लेकर के उत्तर वैदिक काल तक स्त्रियों की स्थिति समान थी या कहें कि सामान्य थी, अच्छी थी, बेहतर थी समाज में। उसके बाद में स्त्रियों की स्थिति खराब कब होने लगी? तो दोस्तों स्मृति काल के समय से खराब होने लगी, जो कि कंटिन्यूअसली चली आई। मध्यकाल में कुछ उम्मीदें लगाई जा रही थी कि संभवता, क्यों? क्योंकि अब जो है कुछ राजाओं के राज हुआ करते थे, है ना, केंद्रीय शासन चला करता था, तो इस कारण से कुछ उम्मीदें थी कि महिलाओं की स्थिति में अब कुछ सुधार हो सकता है। लेकिन मुगल काल में, मध्यकाल में विशेष रूप से मुगलों का शासनकाल रहा है, तो मुगल काल में भी स्त्रियों की स्थिति में कोई सुधार नहीं देखा गया। इसके बाद में आता है आधुनिक समय, अर्थात कि अंग्रेजों का आगमन होता है भारत में और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आधिपत्य स्थापित कर लेती है। उसके बाद भी काफी लंबे समय तक, मतलब कि अंग्रेजों के शासनकाल में भी काफी लंबे समय तक स्त्रियों के साथ जानवरों जैसा व्यवहार किया जाता रहा। लेकिन उस समय कुछ बुद्धिजीवी उत्पन्न हुए, कुछ बुद्धिजीवी हुए भारत में, कई विद्वान हुए, कई दार्शनिक हुए, उनके प्रयासों से कह सकते हैं कि उनके दबाव में आकर के ही अंग्रेज सरकार ने भारत में या भारतीय समाज में व्याप्त उन कुरीतियों को समाप्त करने का प्रयास किया जो महिलाओं के स्थिति को, को लेकर के विशेष जिम्मेदार थी या महिलाओं को कह सकते हैं कि दास बनाने के लिए विशेष जिम्मेदार थी। तो उनमें परिवर्तन करने का अंग्रेजों ने कुछ प्रयास जरूर किए और संभवतः कुछ प्रयास हुए भी, जैसे कि sati pratha आपने सुना होगा। तो sati pratha को प्रतिबंधित करवाने में जैसे राजा राम मोहन राय जैसे विचारकों का अहम योगदान रहा है, इसी प्रकार से कई और भी कुप्रथाएं भारतीय समाज में व्याप्त थी, प्रचलित थी, उनको समाप्त करवाने के लिए भी भारतीय दार्शनिकों ने या भारतीय विद्वानों ने अंग्रेज सरकार से मांग की और उस हेतु ही अंग्रेज सरकार ने भी संभवतः जितना हो सकता था उन्होंने भी प्रयास किया। तो तब जाकर के कुछ सुधार भारतीय समाज की स्त्रियों में देखा गया। इतना व्याख्या के अंतर्गत आप जो है कॉन्सेप्ट रख सकते हो, दैट्स ऑल, इसमें आपकी एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद में सेकंड पॉइंट है हमारा कि आधुनिक काल में स्त्रियों की स्थिति। आधुनिक काल में वास्तविक रूप से स्त्रियों की क्या स्थिति थी, जैसा मैंने आपको प्रारंभ में बताया था कि हम दोनों पर बात करेंगे, हिंदू स्त्रियों की क्या स्थिति थी और मुस्लिम स्त्रियों की क्या स्थिति थी आधुनिक काल में। अब ये हम प्राचीन बात, प्राचीन काल की बात नहीं करेंगे और ना ही मध्यकाल की बात करेंगे, बल्कि बात करेंगे आधुनिक काल की। अब आधुनिक काल आप जैसे जानते हैं कि इतिहास को तीन भागों में बांटा गया है, प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास। प्राचीन इतिहास प्रारंभ से लेकर के मध्य युग तक माना जाता है, जब मुगल काल स्थापित हुआ था भारत में, और मुगल काल से लेकर के जब अंग्रेज भारत में आए तब तक के काल को हम मध्यकाल के रूप में जानते हैं, और ब्रिटिश काल से लेकर आज तक का जो समय है उसे हम आधुनिक काल के रूप में जानते हैं। क्लियर है? तो हम अभी आखिरी वाला काल जो है हमारा आधुनिक काल, उसमें महिलाओं की स्थिति को जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना। तो दोनों पर ही सेपरेटली हम चर्चा करने करेंगे। तो सबसे पहले आइए बात करते हैं कि आधुनिक काल में अर्थात ब्रिटिश काल में हिंदू स्त्रियों की क्या स्थिति थी। चलिए जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हिंदू स्त्रियों की स्थिति के बारे में। 19वीं शताब्दी में स्त्रियों की स्थिति काफी गिरी हुई थी, गिरी हुई दैट मीन्स कि बहुत ही दयनीय थी, शोचनीय थी। अब जैसा मैंने आपको क्या बताया था कि उत्तर वैदिक काल के बाद तक तो सब ठीक रहा, लेकिन वैदिक काल अर्थात स्मृति काल से लेकर के आधुनिक काल तक, जब तक देश आजाद नहीं हो गया तब तक तब तक के समय तक जो है स्त्रियों की स्थिति इसी प्रकार की दयनीय बनी रही। 19वीं शताब्दी में स्त्रियों की स्थिति बहुत ज्यादा दयनीय बनी रही, उनको पुरुषों के अधीन ही रहना पड़ता था। उनको सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक या आर्थिक क्षेत्र में काम करने की स्वतंत्रता नहीं थी।
जैसा कि प्राचीन समय में हुआ करती थी। प्राचीन काल में ये सारी स्वतंत्रताएं महिलाओं को प्राप्त थी, लेकिन ये वैदिक काल से ही महिलाओं की स्थिति पर इस स्वतंत्रता को, अधिकारों को छीन लिया गया, जो कि आज तक उनको ये अधिकार नहीं दिए गए थे। हिंदू समाज में बाल विवाह, दहेज प्रथा, पर्दा प्रथा, बहु विवाह, विधवा विवाह का ना होना आदि जैसी कुप्रथाएं प्रचलित थी, जिसने स्त्री की दशा को जरूरत से ज्यादा शोचनीय बना दिया। इसके अलावा बाल विवाह और बहु विवाह जैसी कुप्रथाओं ने विधवाओं की संख्या बढ़ा दी समाज में। और उस समय प्रथा चला करती थी sati pratha की, जो महिला विधवा हो जाया करती थी, बाल विवाह होता है, बाल विवाह के कारण भी कई विधवाओं की संख्या बढ़ने लगी, बहु विवाह के कारण भी विधवाओं की संख्या बढ़ने लगी। महिला जब विधवा होती थी तो उसके जबरदस्ती उसे सती होने के लिए बाध्य किया जाता था। और संभवतः जिस महिला को सती नहीं होना दिया जाता था, मतलब कि आग पर बिठाकर जलाना, यानी कि सती होने का अर्थ कुछ और है। एक बात मैं आपको यहां पर और बता दूं, आप लोगों ने अभी तक पढ़ा होगा कि sati pratha के बारे में संभवतः सभी लोग जानते होंगे कि पति के साथ चिता पर बिठाकर जलाना ही sati pratha होती है। दोस्तों एक बात आप दिमाग में फिट कर लीजिएगा, sati pratha का मतलब ये नहीं होता है कि पति के साथ पत्नी को जला दिया जाए, बल्कि sati pratha का मतलब बहुत अलग होता है, बहुत ही अलग है। इसमें पत्नी की हत्या नहीं होती थी, याद रखिएगा। ये कहानी मैं कभी और सुनाऊंगा क्योंकि सेशन लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं ये अभी इस पर डिटेल में नहीं जाऊंगा, ठीक है। बस इतना दिमाग में फिट कर लीजिएगा कि पति के साथ पत्नी को जलाना sati pratha नहीं थी, sati pratha कुछ और होती थी। लेकिन कुछ आने उस समय के कुछ मूर्खों ने इस प्रथा को ही आगे बढ़ा दिया, अपने मतलब के लिए, अपने हितों की पूर्ति करने के लिए। उस समय के जो लालची लोग थे, जो अधिकारों की अधिकारों के भूखे थे, उन लोगों ने इस प्रथा को आगे बढ़ा दिया, चला दिया, संभवतः वो चली आई। वो काफी लंबे समय तक ये sati pratha चलती रही और इस आडंबर के कारण, इस धार्मिक आडंबर के कारण कई महिलाओं को जिंदा जलना पड़ा, ठीक है ना। तो महिला जो सती नहीं होती थी, जिनको नहीं जलाया जाता था, जो बच जाती थी कुल मिलाकर जलने से, उन महिलाओं की स्थिति भी समाज में बहुत ज्यादा शोचनीय थी, क्योंकि विधवाओं को वो मान और सम्मान समाज में नहीं मिलता था। इस प्रकार विधवाएं जीवन भर यातनाएं सहती रहती थी। हिंदू समाज में और विशेषकर महाराष्ट्र और मद्रास में एक प्रथा और भयानक रूप से प्रचलित थी, वो थी देवदासी प्रथा। देवदासी प्रथा, कोई धार्मिक कर्मकांड हुआ, उसमें ब्राह्मणों को अपनी पुत्री को दान में देने की प्रथा चला करती थी और इसका भयानक रूप महाराष्ट्र और मद्रास में विशेष रूप से देखा गया था। मंदिरों में कई कुंवारी कन्याओं को दान कर दिया जाता था, देवदासियों को जीवन भर अविवाहित रहना पड़ता था और अविवाहित रहते हुए उस मंदिर के जो पंडित हुआ करते थे, उन पुरोहितों के अनुसार, उन पुरोहितों के पुरोहित जो भी कहते थे वो उन्हें करना पड़ता था। संभवतः संभवतः हालांकि बोलने में अजीब लगता है, लेकिन वास्तविक परिस्थिति उस समय की ये हुआ करती थी कि इस देवदासी प्रथा ने इतना भयानक रूप धारण कर लिया था कि उस समय उस समाज को देखिए, समाज की निर्लजता को देखिए, खुशी खुशी वो पंडित को दान करके समझते थे कि हमने बहुत बड़ा कार्य किया है। उन कन्याओं को दान में ले जाकर के वो उनसे व्यापार कराया करते थे। सोचिए, इतनी गंदी प्रथा थी ये, लेकिन फिर भी समाज की आंखों पर ऐसी पट्टी बंधी हुई थी कि वो लोग ब्राह्मणों के इस प्रकार से, मतलब उनकी प्रथाओं में इस प्रकार से उलझ चुके थे, या डायरेक्टली ब्राह्मणों पर अटैक करना भी उचित नहीं होगा, क्योंकि उस समय की परिस्थितियों ने माहौल कुछ ऐसा बना दिया था। उस समय धर्म में ऐसी प्रथाएं प्रचलित हो चुकी थी कि सब कुछ आंखों के सामने होते हुए भी वो देखने का प्रयास नहीं करते थे। जो मान्यताएं थी उनमें बदलाव लाने की क्षमता उनके अंदर नहीं थी, उनके अंदर साहस नहीं था कि वो कुछ बदलाव कर सके, है ना। तो इस कारण से महिलाओं की स्थिति दिन ब दिन बहुत ज्यादा शोचनीय होती गई। 19वीं शताब्दी में स्त्रियों को शिक्षा का अधिकार भी कोई प्राप्त नहीं था, शिक्षा की भी कोई व्यवस्था नहीं थी। अब यहां पर कुछ एक हम ये भी कह सकते हैं कि हाँ, कुछ एक स्त्रियों को प्राप्त थी इस समय, कुछ एक, है ना, कुछ एक स्त्रियों को ये शिक्षा प्राप्त थी। जैसे अगर आ, उस समय के कोई अमीर व्यक्ति होंगे जो आ, कि हम कह सकते हैं कोई जमींदार मान लीजिए, ठीक है, या जमींदार जैसे धनी लोग जो थे, जो संपन्न लोग थे, वो शिक्षा की व्यवस्था महिलाओं के लिए अपने घर में कर दिया करते थे। लेकिन सामान्य व्यक्ति के लिए या सामान्य व्यक्ति की स्त्री के लिए कोई शिक्षा की व्यवस्था उपलब्ध नहीं थी उस समय। तो हम देख सकते हैं कि आधुनिक समय में भी, ब्रिटिश काल में भी स्त्रियों के साथ में इस प्रकार का व्यवहार किया जाता था। बात समझ आई? तो हमने ये तो देखा कि आधुनिक समय में भी, आधुनिक समय में हिंदू स्त्रियों को किस प्रकार से जो है पिछड़ा हुआ रखने के पीछे केवल और केवल पुरुष समाज ही विद्यमान था, पुरुष समाज ही जो है जवाब जिम्मेदार था। इसके अलावा अगर हम बात करें मुस्लिम समाज में कि मुस्लिम समाज में स्त्रियों की क्या स्थिति, ये तो आपने बात कर ली हिंदू समाज में। तो मुस्लिम समाज की अगर दोस्तों हम स्त्रियों की बात करें, उनकी परिस्थितियों की बात करें, तो संभवतः ये तो कह सकते हैं कि मुस्लिम समाज में जो महिलाओं की स्थिति थी ब्रिटिश काल में, वो हिंदू स्त्रियों से कई गुना बेहतर थी, कई गुना बेहतर थी, क्योंकि जो कुप्रथाएं हिंदू धर्म में व्याप्त थी वह मुस्लिम धर्म में नहीं थी। वो कुप, ऐसी कुप्रथाएं मुस्लिम धर्म में नहीं थी। लेकिन आप ये भी जानते हैं ना, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। अगर आपको कहीं पर अच्छाई नजर आती है तो वहां कहीं ना कहीं बुराई भी होती है, समझ रहे? तो आधुनिक युग में मुस्लिम स्त्रियों की स्थिति हिंदू स्त्रियों की अपेक्षा काफी अच्छी थी। विवाह को लेकर के उनको ज्यादा टेंशन नहीं थी, क्योंकि बाल विवाह मुस्लिम धर्म में जो है प्रचलित नहीं था, बाल विवाह जैसी कोई कुप्रथा नहीं थी उसमें।
मुस्लिम धर्म में पंद्रह वर्ष से पहले विवाह करने की प्रथा थी ही नहीं, और सबसे बड़ी बात तो दहेज जैसी कोई स्थिति नहीं थी उसमें। मुस्लिम धर्म में दहेज देने जैसी कोई कुप्रथा प्रचलित नहीं थी समाज में, जो कि हिंदू धर्म में बहुत ज्यादा गहराई में व्याप्त हो चुकी थी। तो इस प्रकार से मुस्लिम स्त्रियों को काफी आजादी हुआ करती थी, काफी अच्छी स्थिति थी, माफ कीजिएगा आजादी नहीं, काफी अच्छी स्थिति थी। लेकिन इसके बावजूद इसके बावजूद मुस्लिम समाज में शिक्षा के अभाव के कारण, और एक बात तो हम संभवतः आज भी ये कह सकते हैं, मुस्लिम समाज में महिलाओं के लिए अभी कुछ वर्षों को अगर हम छोड़ दें तो आज तक भी महिलाओं को शिक्षा से काफी दूर रखा जाता है। और किसके द्वारा दूर रखा जाता है? पुरुष प्रधान के द्वारा, पुरुषों के द्वारा। पुरुषों के द्वारा आज भी प्रयास किया जाता है कि महिलाओं को शिक्षित नहीं करना है। समझ रहे बात? तो शिक्षा का अभाव, अत्यधिक पर्दे के कारण, पर्दा प्रथा भी होती है ना, जैसे बुरखा जैसी स्थिति जो आपने देख रहे हैं पिक्चर में, ठीक है, तो इन कुप्रथाओं के कारण, ये भी कुप्रथाएं थी, ठीक है, इनके कारण मुस्लिम स्त्रियां अपने अधिकारों और व्यवहारिक रूप से, अधिकारों का व्यवहारिक रूप से प्रयोग नहीं कर पाती थी। इस रूप में वे कई निर्योग्यताओं का शिकार बन जाती थी। इसके अलावा धार्मिक रूप से वो धार्मिक रूप से पुरुषों के चार विवाह के अधिकार के कारण और धार्मिक कुसंस्कारों के कारण समाज में उनकी स्थिति भी दयनीय बनी हुई थी। सामाजिक मेल मिलाप जिस पर प्रतिबंध लगा हुआ था, कठोर पर्दा प्रथा के कारण उनके स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता था। तो कुछ ऐसी परिस्थितियां कि हम कुल मिलाकर के ये समझ सकते हैं कि महिलाओं की स्थिति जो है आधुनिक काल में किसी भी परिप्रेक्ष्य में देख लीजिए आप, बेहतर नहीं थी, क्योंकि उस समय पुरुष ही प्रधान बना हुआ था। पुरुष ने हमेशा, पुरुषों ने जो है महिलाओं के, के अधिकारों को छीनने का प्रयास किया है। लेकिन जब देश आजाद हुआ उसके बाद महिलाओं ने सुकून की सांस ली। तब कहीं जाकर के जब संविधान निर्मित संविधान निर्मित हुआ, संविधान ने जब अपने भाग तीन में मूल अधिकार वाला कॉन्सेप्ट रखा और जब छह अधिकार दिए, तब महिलाओं को समानता का भाव मिला। लेकिन फिर भी कहीं कहीं पर आज भी देखा जाता है इंडिया में कि महिलाओं को उनके अधिकारों से वंचित रखा जाता है, आज भी उन्हें समानता की नजर से नहीं देखा जाता। खैर कहीं कहीं पर, लेकिन मैक्सिमम जगह पर अब जो है लोग जो है जागृत हो चुके हैं और वो महिलाओं को भी उसी नजर से देखते हैं जिस जिस प्रकार से कि पुरुषों को देखा जाता है, अर्थात कि हर एक क्षेत्र में, कार्य क्षेत्र हो, धर्म स्थल हो या सामाजिक क्षेत्र हो, हर एक क्षेत्र में, ठीक है ना। चलिए, तो इस प्रकार से उपरोक्त वर्णन से हम ये समझ सकते हैं कि 19वीं शताब्दी में स्त्रियों की दशा अत्यंत शोचनीय थी, उनका पर्याप्त शोषण हो रहा था।
क्लियर है? तो दोस्तों ये दोनों पक्ष आपके सामने क्लियर हो चुके हैं। हिंदू स्त्रियों की स्थिति और मुस्लिम स्त्रियों की स्थिति दोनों ही को हमने अच्छे से समझने का प्रयास किया, दोनों की स्थिति ही शोचनीय थी, उनको का शोषण हो रहा था। अच्छा, लास्ट में हम तीसरे कॉन्सेप्ट पर चर्चा करते हैं। तीसरा कॉन्सेप्ट है हमारा कि आधुनिक काल में हिंदी हिंदू स्त्रियों के पतन क्यों हुआ था, उनका पीछे कारण क्या थे। अब बेसिकली जो देखिए आधुनिक समय में हम आ, सिर्फ एक पॉइंट को लेकर क्या कि हिंदू स्त्रियों का पतन क्यों हुआ, अब इसमें मुस्लिम स्त्रियों को भी रख सकते हैं, लेकिन देखिए जो विशेष रूप से पतन हुआ है, ये विशेष रूप से जो ज्यादा जिनकी स्थिति बहुत ज्यादा शोचनीय थी, अगर आप उस समय की हिंदू प्रथाओं के हिंदू आडंबरों को जानोगे देखोगे तो हालांकि वो आडंबर नहीं थे, आडंबर नहीं थे ब्राह्मण काल से पहले या कहिए स्मृति काल से पहले वही आडंबर मुख्य धार्मिक क्रियाकलाप हुआ करते थे और बेहतर हुआ करते थे, जिनका सामान्य रूप से प्रयोग किया जाता था, लेकिन उन्हीं धार्मिक क्रियाओं ने अपना रूप बदल लिया। अब यह कहना गलत होगा कि उन धार्मिक क्रियाओं ने अपना रूप बदल लिया, बल्कि उस समय की परिस्थितियों के अनुसार उस समय के जो प्रधान लोग थे, मनुष्य थे, व्यक्ति थे, पुरुष थे, उन्होंने उन प्रथाओं को चेंज कर दिया अपने अनुसार और उनको लागू कर दिया, और उनको लागू किया और समाज ने भी आंखें बंद करके उन नियमों को मानना चालू कर दिया, जबकि वो धार्मिक प्रथाएं थी ही नहीं, सिर्फ कुछ एक लोगों के द्वारा बनाए गए आडंबर थे। उन आडंबरों का शिकार विशेष रूप से हिंदू महिलाएं हुई। इस कारण से हम यहां पर इस पक्ष पर बात कर रहे हैं कि आधुनिक काल में हिंदू स्त्रियों का पतन क्यों हुआ था, उसके पीछे जो मुख्य कारण थे, उन मुख्य कारणों में सबसे बड़ा कारण था ब्राह्मणवाद। कुछ विद्वानों का मानना है कि ब्राह्मणवाद जो है स्त्रियों की स्थिति के पतन का सबसे प्रमुख कारण रहा है, क्योंकि उन्होंने ही ऐसे नियम लागू किए थे समाज में, जिन नियमों के कारण महिलाओं के सारे अधिकार छिन गए, उन्हें मनुष्य होते हुए भी पशुओं के समान जीवन व्यतीत करना पड़ा। क्योंकि उपनिषद काल के बाद ब्राह्मणों ने जो सामाजिक धार्मिक नियम बनाए, उनमें स्त्रियों की स्थिति को पुरुषों की अपेक्षा गौण मान लिया गया और धीरे धीरे उनके अधिकारों को छीन लिया गया। इसके अलावा स्त्रियों की आर्थिक अधीनता या पराधीनता, प्राचीन काल से ही भरण पोषण तथा अन्य धार्मिक मामलों में स्त्रियों को अपने पति पर ही निर्भर रहना पड़ता था, जिसके कारण उन पर पुरुषों की प्रभुत्वता अवश्यंभावी थी। वही शुरू से ही शुरू से ही जब से स्त्री पैदा होती है तब से ही वह आर्थिक रूप से पराधीन थी, किसी न किसी पर डिपेंड थी। शादी से पहले पिता पर डिपेंड, और शादी के बाद में, विवाह के बाद में अपने पति पर डिपेंड।
तो जब वो किसी पर डिपेंड होती है तो संभवतः ये निश्चित हो जाता है कि वह किसी के अधीन है, उस पर कोई प्रभु, प्रभुता रखता है। तो वास्तव में इसी आर्थिक निरंतरता, आर्थिक निरंतरता के कारण स्त्रियों की स्थिति अति निम्न होती चली गई। इसके अलावा कन्यादान का आदर्श, कन्यादान का आदर्श, अब देखिए समाज में कुछ प्रथाएं भी ऐसी थी जो सुनने में बड़ी अच्छी लगती, कन्यादान सुनने में बहुत अच्छी लगती है, लेकिन ये एक पक्ष को मजबूत और एक पक्ष को अति कमजोर कर देती है। कन्यादान तो कन्या कोई दान की वस्तु थोड़ी ना हुआ करती थी, लेकिन धार्मिक रूप से उसको इतना ऊंचा स्थान दिया गया कन्यादान का, जिसे एक संकेत सांकेतिक रूप से आज भी प्रयोग किया जाता है। हिंदू विवाहों में आज भी कन्यादान का, कन्यादान की प्रथा चलती है, है ना, जो कि कन्या का पिता के द्वारा दान किया जाता है। तो सांकेतिक रूप है हालांकि आज, लेकिन ये सांकेतिक रूप जो आज है ना, ये उस समय भी सांकेतिक नहीं था, बल्कि बड़ा भयानक रूप था इसका भी। प्रारंभ से ही हिंदू विवाह में कन्यादान के आदर्श को स्वीकार किया गया है। पिता को अपनी इच्छा से चुने हुए वर को अपनी कन्या को दान करना होता था। पिता के द्वारा दिया गया दान ही इस बात का घोतक है कि पत्नी पर पति की प्रभुता होगी। अब क्या यहां पर लड़के का पिता लड़के को दान नहीं कर सकता था? नहीं, लड़की का पिता लड़की को दान करेगा। वो दान में ली हुई वस्तु के साथ में वो चाहे कुछ भी करे, मतलब प्रभुता किसकी होगी? पति की होगी पत्नी पर। तो इस तरह से एक मेंटलिटी रूप से, एक कह सकते हैं हम कि मानसिक रूप से ही उनको प्रारंभ से ही कमजोर बना दिया गया था महिलाओं को, ताकि वो अपने अधिकारों की मांग के बारे में सोच भी ना सके। समझ रहे बात को? चलिए, इसके अलावा, इसके अलावा अन्य पक्ष में हो सकता है कि बाल विवाह, कम उम्र में बच्चों का, कन्याओं की विवाह कर देना, शादी कर देना, जिसके कारण क्या होता है कि एक तो वो शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाती थी, दूसरा अपने पति पर सरलता से ही उनकी प्रभुता के जाल में फंस जाया करती थी। इससे स्त्रियों की स्थिति स्वतः ही गिरने लगी। इसके अलावा अशिक्षा, सबसे बड़ा हथियार अशिक्षा, उनको शिक्षा से इतना दूर रखा गया क्योंकि अंबेडकर जी ने क्या कहा था आपको याद होगा, शिक्षा शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो दहाड़ेगा। क्योंकि जिस समय में अंबेडकर साहब ने शिक्षा ली और जब शिक्षा के दम पर, अपने ज्ञान के दम पर उन्होंने जो स्थान बनाया भारत में, वो स्थान हर किसी के बस की बात नहीं थी। पर उनने जैसे तैसे शिक्षा तक अपनी पहुंच बना ली थी, उनको भी काफी दूर रखा गया था।
शूद्र वर्ग के होने के कारण। लेकिन अगर महिलाओं में भी ऐसा कोई शख्स उठकर खड़ा होता और किसी भी प्रकार से अगर उनको थोड़ा भी चांस मिलता शिक्षा प्राप्त करने का और वो शिक्षित होते, तो संभवतः एक लेडी अंबेडकर भी हो सकती थी जो महिलाओं के बारे में सोच सकती थी उस समय में। लेकिन उनको शिक्षा से इस प्रकार दूर रखा गया कि शिक्षा सिर्फ उनकी सिर्फ और सिर्फ सुनने की वस्तु मात्र थी, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं था। अशिक्षा के कारण स्त्रियों में अपने अधिकारों के संबंध में कोई जागरूकता ही उत्पन्न नहीं हो पाई। वे अंधविश्वास, कुसंस्कार, सामाजिक परंपराओं को ही सब कुछ मानने लगी। जो उसको जो उनको बोल दिया गया कि ये हमारे संस्कार हैं, जबकि वो वास्तविक रूप से कुसंस्कार थे, लेकिन संस्कार के रूप में उन्होंने उनको आजीवन उन संस्कारों का पालन किया जो कि कोई आवश्यक नहीं थे। कुछ ऐसी प्रथाएं बचपन से उसको सिखा दी गई जिनका पालन उसने आजीवन करा, और उस बेचारे को खुद नहीं पता था कि जिन परंपराओं का, जिन कुसंस्कारों का वो पालन कर रही है वही उसके शोषण के प्रति जिम्मेदार है, लेकिन फिर भी वो उनका पालन करती रही। क्यों? क्योंकि वो जागरूक नहीं थी। जागरूक कौन करता? शिक्षा करती, और शिक्षा से पुरुष समाज ने उसको हमेशा से दूर रखा। तो ये कुछ प्रमुख पांच कारण मैं लेकर के आया हूं जिसके माध्यम से हम बता सकते हैं कि आधुनिक काल में महिलाओं की स्थिति दयनीय होने के पीछे कौन जिम्मेदार था। हालांकि कारण तो बहुत सारे हैं, कारण तो बहुत सारे, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो इतना पर्याप्त है। ओके फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से आपका आज का सेशन होता है कंप्लीट। इंग्लिश कंटेंट भी आपके सामने है। कल वाले सेशन में लेक्चर नंबर 27 में हम यूनिट 4 स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम बात करेंगे महारानी विक्टोरिया के घोषणा पत्र पर। ठीक है ना, महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र क्या था इसको डिटेल में कल के सेशन में हम समझेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। जो भी नए दोस्त हैं, जो नए छात्र हैं, उनको मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं, बार बार हर सेशन में बार बार बोलता हूं दोस्तों, प्रॉपर पढ़ने के लिए आप लोगों को टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लेना चाहिए। सब कुछ फ्री है यार, कोई चार्ज थोड़ी ना लिए यार आप लोगों से। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, व्हाट्सएप जो है वहां पे आपका चैनल बना दिया गया व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप ग्रुप नहीं व्हाट्सएप चैनल बना दिया गया है। व्हाट्सएप ग्रुप में एक्चुअल में ना कई समस्याएं आ रही थी, कुछ कंप्लेंट भी आ रही थी, लेकिन व्हाट्सएप चैनल में ऐसी कोई कंप्लेंट नहीं आएगी। आपकी प्राइवेसी का पूरा पूरा ध्यान रखा गया है, ठीक है ना। प्राइवेसी को लेकर के ही हमने ग्रुप को होल्ड किया है और व्हाट्सएप चैनल को स्टार्ट किया है, ताकि हर एक स्टूडेंट की अपनी प्राइवेसी बनी रहे, कोई किसी को परेशान ना करे। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल भी अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज्वाइन कर लें, प्रॉपर क्लासेस आपको वहां पर मिलती रहेगी। इन सब के अलावा डिस्क्रिप्शन को जरूर विजिट किया करें, ठीक है। और मैं जाने से पहले आपको एक बार फिर से एक बार रिपीट करवा दूं दोस्तों, अगर आप वास्तविक रूप से और किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं ना, तो यूट्यूब देखिए यार, मैंने आपको कई लेक्चरों में बोला भी है कि यूट्यूब एक महासागर की तरह है जिसमें से मोती को चुनना बहुत मुश्किल है।
एक गोताखोर ही उस मोती को चुनकर ला सकता है एक महासागर में से, क्योंकि उसकी गहराई का कोई पता नहीं है। इसी तरह से आज यूट्यूब पर भी ना, अगर आप कोई टॉपिक डालते हो, कुछ भी डालते हो ना, तो हजारों की क्वांटिटी में वीडियो आपके सामने आ जाएंगे, जो संभवतः हो सकते हैं कि आपको आकर्षित करने वाले हो, लेकिन जरूरी नहीं है कि जो आपको आकर्षित करे वो वास्तविक रूप से आपकी सहायता करेगा। बात को समझिएगा, बहुत ही गहराई में बोल रहा हूं इस बात को लेकर के कि कुछ अपनी जो आवश्यकता है उस आवश्यकता को पहचानिए कि आपकी आवश्यकता को कौन सी सामग्री पूरा कर सकती है। आकर्षित मत होइए, अगर आज आकर्षित हो गए ना तो आने वाला समय आपका पूरी तरह से नष्ट हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। इसलिए आपकी आवश्यकता को पूरा करने वाली एक सटीक सामग्री की व्यवस्था कीजिए आप लोग। और सामग्री कुछ ऐसी सामग्रियां मिलती है यूट्यूब पर मिलती है, लेकिन होता क्या है, कोई सब्जेक्ट आप स्टार्ट करते हो पढ़ना, आठ दस लेक्चर लोगे, उसके बाद में आपके सामने एक नया टाइटल खुल के आ जाएगा कि अब अगर आगे पढ़ना चाहते हो तो फलाना फलाना क्लास को आप ज्वाइन करना पड़ेगा, उसके लिए आपको ये चार्ज देना होगा, सब्सक्रिप्शन वगैरह वगैरह पता नहीं क्या क्या लेना होगा। तो इन सब चीजों से यदि आप बचना चाहते हो, आप चाहते हो कि कोई ऐसी क्लास हो, कोई ऐसा चैनल हो जहां पर आपसे पैसे की डिमांड ना हो, ना आज हो ना आने वाले दो साल बाद पांच साल बाद हो, आपकी सारी स्टडी जो है फ्री ऑफ कॉस्ट ही हो, किसी रूप में किसी प्रकार की कोई डिमांड नहीं होना चाहिए, ना नोट्स के नाम पे होना चाहिए, ना कोई डोनेशन के नाम पे होना चाहिए, किसी भी रूप में पैसे की डिमांड ना हो। अगर ऐसे चैनल की आप तलाश कर रहे हो ना तो प्रज्ञान हिंदी को एक बार जरूर विजिट करना, क्योंकि वहां पर अगर देखिए आपकी जरूरत की अगर पूर्ति होती है मेरे द्वारा दिए गए कंटेंट से, तो मैं इस बात की तो गारंटी लेता हूं कि वहां पर किसी रूप में कोई चार्ज आपसे नहीं मांगा जाएगा, कभी आपसे कोई चार्ज नहीं मांगा जाएगा, है ना। तो एक बार उसको जरूर आप विजिट करिएगा, उसकी सामग्री को चेक करिएगा। वहां पर मैं अभी डिटेल क्लासेस के भी कुछ सैंपल रखे हुए पड़े हुए हैं, कुछ सेशन मैंने लिए हुए डिटेल क्लासेस में भी, जैसे भारतीय संविधान पर कुछ क्लासेस हुई है, तो प्लेलिस्ट में जाइएगा उस प्रज्ञान हिंदी चैनल की में, और वहां जाकर भारतीय संविधान वाले सेशन को खोल करके उसमें चेक कीजिएगा किस लेवल पे मैं आपको लोगों को पढ़ा रहा हूं, उसको चेक करना। उसके अलावा कुछ इथिक्स पर भी कुछ सेशन हुए, चार पांच लेक्चर हुए, मैंने डेमो के रूप में डाले हैं ताकि आप लोग देख सके और लेवल चेक कर सके, उनको भी देखिएगा। इसके अलावा इतिहास पर प्राचीन इतिहास से सेशन स्टार्ट किया था, उस पर भी कुछ सेशन हुए हैं, उनको चेक करिएगा। तो अब मैंने वहां पर एक स्ट्रेटेजी बना दी है, जैसा मैंने आपको लंबे समय पहले बोला था कि एक स्ट्रेटेजी के साथ आऊंगा मैं प्रज्ञान पर, स्ट्रेटेजी के साथ आ चुका हूं। वहां पर मैं अभी आपको जितने भी आपके जीएस वाले पोर्शन के फैक्ट हो सकते हैं ना, वो सारे फैक्ट आपके सामने रखने जा रहा हूं। लगभग पंद्रह से बीस हजार फैक्ट हो सकते हैं, वो सारे फैक्ट आपके सामने पहले रखूंगा, उसके बाद डिटेल क्लासेस लेकर के आऊंगा। Step by step detail classes चलेगी, नोट्स भी आपको मिलेंगे जिसके आप प्रॉपर तरीके से आप स्टडी उनसे कर सकते हैं उन क्लासेस के माध्यम से, जिससे कि आपका पूरा जो जीएस वाला पोर्शन है एकदम पानी की तरह क्लियर हो जाएगा। कुछ भी रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ समझोगे आप, सीखोगे वहां पर।
क्लियर है? और जैसे जैसे और जिस जिस प्रकार की सामग्री की आवश्यकता पड़ेगी मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहां प्रोवाइड करूंगा, भले ही मुझे कहीं और से परचेस करना पड़े, अपने जेब के पैसे डाल करके खरीदना पड़े, मैं खरीदूंगा, उसको डिजिटलाइज करूंगा और आप तक पहुंचाऊंगा। आप निश्चिंत रहिएगा बिल्कुल। अगर आप देखिए दोस्तों, अगर आप मुझ पर विश्वास करते हो ना, तो एक बार विश्वास कर करके दे, करके देखिए। अगर विश्वास करते हो तो याद रखिएगा कि आज भी मैं प्लेटफॉर्म पर हूं और संभवतः आगे भी बना, जब तक जीवित हूं बना रहूंगा। आप मुझे कभी भी, मैं आपको प्रोवाइड मोबाइल नंबर तक प्रोवाइड करता हूं। कभी अगर आपको ऐसा लगता है ना कि सर नहीं, आपने जो बोला था वो नहीं किया है, तो मुझे आप इस चैनल पर बता सकते हो। इस LODHAJI CLASSES वाले चैनल पे पिछले पांच सालों से मैं इस चैनल पर हूं और प्रारंभ में ही मैंने आपको बोल दिया था कि कभी कोई चार्ज इस चैनल पर नहीं लिया जाएगा आप लोगों से, और आज तक संभवतः कोई चैनल की कोई पैसों की डिमांड आपसे यहां पर नहीं की गई है। और आने वाले समय तक ही, चाहे ये दस साल या बीस साल, जब तक भी रन करेगा ये चैनल फ्री ही रहेगा। प्रज्ञान और LODHAJI CLASSES दोनों चैनल फ्री ऑफ कॉस्ट ही रहेंगे। मेरे ख्याल से काफी लंबा लेक्चर हो चुका है, है ना। कुछ बच्चे तो बोर होकर के जा भी चुके हैं, तो भाई आप भी जाइए, ठीक है, आप भी जाइए, आप भी ज्यादा बोर मत होइए। मिलते हैं अगले सेशन में। बहुत बहुत धन्यवाद, इतना टाइम दिया, इतना झेला आप लोगों ने मुझे, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.